Aaj ka Shirdi Sai Sandesh. मेरे बच्चे, मैं जानता हूँ बहुत परेशान चल रहे हो जीवन में। जब कोई भी परेशानी या दुख ज़्यादा हो जीवन में या किसी भी बात को लेकर घर में, परिवार में बिखराव सा होने लगे तो झुककर बातों को सुलझाने में ही भलाई है तुम्हारी। झुककर बातों को, परिवार को बचा लेना चाहिए। जिस परिवार में हर एक कोई अपने आप को खुद को सर्वश्रेष्ठ मानता है, दूसरों को कोई अहमियत नहीं देता, उस परिवार की बुनियाद हिलने लगती है। ये मैं जानता हूँ कि तुम्हारे जैसा कोई नहीं है। तुम मेरे बच्चे हो, तुम्हें सब संभालने की क्षमता है, तुम्हें हर परिस्थिति से निकलना आता है। तुम ये स्वयं ही भली भांति समझ रहे हो। रिश्ते और परिवार को लेकर चलने के लिए सहनशीलता और सकारात्मकता चाहिए, जो कि तुम्हारे पास भली भांति है। और जो तुम कर रहे हो ना, वो सही कर रहे हो। लेकिन जब तुम्हारे ऊपर बहुत सारी परेशानियाँ आ जाती है तो तुम घबरा से जाते हो। तुम भूल जाते हो कि मैं तुम्हारे साथ हूँ। हमेशा याद रखा करो कि हर परिस्थिति में मैं तुम्हारे साथ परछाई बनकर चल रहा होता हूँ। जिस तरह तुम अपनी जिम्मेदारियाँ निभाते हो ना, लोगों को तुमसे कुछ सीखने की ज़रूरत है। अकेले होकर भी तुमने अपनी जो जिम्मेदारियाँ हैं, कर्तव्य जो है, वो बेखूबी निभाया है। मैं सब जानता हूँ, मैं सब देख भी रहा हूँ। और जिनको तुम्हारे अंदर कमियाँ नज़र आ भी रही हैं, उनको हर हाल में तुम्हारे अंदर कमियाँ नज़र ही आएँगी, चाहे तुम अच्छा करोगे या बुरा करोगे। और जिनको तुम्हारे अंदर कमियाँ ही देखनी होंगी, वो कभी भी तुम्हारे अंदर खूबी नहीं पहचानेंगे। इसलिए उनके कारण या उनके स्वभाव के कारण तुम अपना मनोबल कमज़ोर मत पड़ने देना, तुम थकना मत या अपनी जिम्मेदारियों से कभी पीछे मत हटना, अपने स्वभाव को मत बदलना, तुम जैसे हो ना वैसे ही रहना। क्यों परवाह करते हो सबकी? सब बातों से हटकर आगे बढ़ना। जब तुम अपने जीवन में इतने मुश्किल वक्त में भी सरलतापूर्वक भक्ति भाव से आगे बढ़ते हो ना, मुझे ये देखकर बहुत प्रसन्नता मिलती है मेरे बच्चों। मैं इसी तरह तुम्हें मजबूत देखना चाहता हूँ। तुम बस आगे बढ़ते रहना और मुझ पर दृढ़ विश्वास के साथ खुद के कंधों पर भी भरोसा रखना, मजबूत बने रहना। जिस तरह तुम मुझ पर दृढ़ विश्वास रखते हो और हर परिस्थिति का सामना करते हो ना, तुम्हें उस तरह ही, बिल्कुल उस तरह अपने ऊपर भी भरोसा रखने की ज़रूरत होगी। तभी तुम्हारी ये जीवन की जो नैया है ना, आगे बढ़ पाएगी। तुम क्यों सोच सोच कर परेशान हो कि तुम जीवन में कुछ भी नहीं कर पाए हो और तुमने अपने जीवन को यूँ ही गंवा दिया है, व्यर्थ कर दिया है। तुम क्यों अपनी तुलना सबसे करते हो? सबका अपना अपना नसीब होता है और तुम्हारा नसीब भी ज़रूर चमकेगा। तुम्हारा नसीब भी बुरा नहीं है मेरे बच्चों।
जब तुम मेरी पूजा इतने मन से करते हो, मुझ पर इतना विश्वास रखते हो, मुझ पर भरोसा बनाकर रखो। जिस चीज़ का तुम लंबे समय से इंतज़ार कर रहे हो ना, वो बहुत शीघ्र जल्दी ही मिल जाएगी। जहाँ तुमने अब तक संयम बनाकर रखा है, सब्र रखा है, वहाँ थोड़ा और धैर्य रखो, क्योंकि अब तुम्हारा इंतज़ार खत्म होने वाला है। तुमने जो मुझसे मांगा है वो दूर नहीं है। जिस चीज़ के लिए तुमने अरदास लगाई है वो अब जल्दी ही मिल जाएगी। अब और देर नहीं लगेगी, विश्वास रखो। और कभी-कभी जो ये तुम्हारे मन में नकारात्मक विचार आते हैं ना, ऐसा मत किया करो। तुम क्यों दुखी होते हो कि तुमने जीवन में कुछ पाया नहीं है, सिर्फ खोया ही खोया है। ऐसा हर किस मत सोचा करो। तुमने तो वो सब पा लिया है इस उम्र में ही जो किसी किसी को ही मिल पाता है। सबसे बड़ी चीज़ होती है तजुर्बा। तजुर्बे से ही इंसान की सोच में परिवर्तन आता है। तजुर्बा इंसान को भीड़ से अलग बनाता है। चाहे तजुर्बा सुख का हो या फिर दुख का, तजुर्बे से व्यक्ति अकेला चलना सीख जाता है। तुम सबसे आगे होकर अपनी जिम्मेदारियां बेखूबी निभाते आए हो। चाहे कोई साथ हो या ना हो, तुम अकेले ही सकारात्मकता के साथ अपना कर्तव्य निभाते आ रहे हो। लेकिन कभी-कभी दूसरों का ख्याल रखते रखते तुम अपना ख्याल रखना भूल जाते हो। ऐसा मत करो, क्योंकि तुम्हारी सेहत ही सबसे बड़ी दौलत है। अगर तुम ठीक रहोगे, तुम्हारी सेहत ठीक रहेगी, तभी तो तुम बाकी परिवार के सदस्यों का भी ध्यान रख पाओगे। अपने लिए नज़रअंदाजी बिल्कुल ठीक नहीं है। सबसे बड़ा दायित्व तुम्हारा खुद के लिए भी होना चाहिए। जब तुम अपने परिवार को खुश रखोगे तभी तुम खुद को भी खुश रख पाओगे। जब तुम स्वयं खुश होंगे तभी तुम किसी और को भी खुशी दे पाओगे। इसलिए सबसे पहले अपने और भी ध्यान दिया करो। मेरा आशीर्वाद हमेशा तुम्हारे साथ रहेगा। तुम एक नेक और अच्छे इंसान हो। हमेशा तुम्हारे जीवन में खुशियाँ आएंगी। चिंता मत करो, हमेशा खुश रहो। राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि।